DAV class seven maths chapter eight triangles and its properties के Hots क्वेश्चन करेंगे इस वीडियो में। तो इसका क्वेश्चन नंबर वन है, in the given figure A E is equal to A C. ये हमें फिगर है जिसमें ए ई ए ई किसके इक्वल है, ए सी के इक्वल है, यानी कि साइड ए ई ए सी के इक्वल है और एंगल बी ए सी ये दे रखा है हमें फोर्टी डिग्री का। ए सी एफ दे रखा है, ये वाला जो एक्सटीरियर एंगल है वो दे रखा है seventy five degree and B C F is a line B C F, ये क्या दे रखी है, एक लाइन दे रखी है। Prove that B E C E के इक्वल है, जो B E side B E E C के इक्वल है, ये हमें प्रूव करना है। तो ध्यान से इस फिगर को हम देखेंगे फिर इस क्वेश्चन को करेंगे। देखो फिगर में क्या है, पहले हम ले लेते हैं, अ, ये ट्राइंगल ले लेते हैं, ये वाली ट्राइंगल ए ई सी, ठीक है, ये ट्राइंगल ले लेते हैं। In triangle, in triangle A E C, A E C में क्या गिवन है हमें, ए ई किसके इक्वल है, ए ई इक्वल है ए सी के, ए ई किसके इक्वल है, ए ई ए सी के इक्वल है, यानी कि ये द-, ये वाली और ये वाली साइड इक्वल है, यानी कि ये वाला एंगल और ये वाला एंगल इस ट्रायंगल के दोनों क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। आपको पता है अगर साइड इक्वल हो जाती है तो अपोजिट जो एंगल है उनके वो इक्वल हो जाते हैं। तो हम लिखेंगे angle A C A E C, angle A E C किसके इक्वल हो जाएगा, एंगल ए सी ई के, एंगल ए सी ई के इक्वल हो जाएगा, ठीक है। तो ये दोनों एंगल इक्वल हो गए और इन दोनों एंगल को अगर हम मानना चाहें एक्स मान सकते हैं, तो हमने चलो इन, इन दोनों को एक्स मान लिया। लेट एंगल ए ई सी और एंगल ए सी ई किसके इक्वल हो गए, ये इक्वल हो गए मान लो एक्स के, ठीक है, क्योंकि साइड इक्वल थी इसलिए एंगल इक्वल हो गए, तो आप ब्रैकेट में लिख सकते हैं, angle opposite to equal sides are equal, ठीक है, लिख लोगे आप अगर लिखना चाहो, एंगल्स अपोजिट टू एंगल, मैं शॉर्ट में लिख देता हूँ, angle opposite to equal sides are equal, ठीक है, angle opposite to equal sides are equal, ठीक है। तो अब इसको एक्स मान लिया, अब इ-, ए, इस ट्राइंगल को ले लेंगे, ट्राइंगल, अ, तो तीनों एंगल का सम कितना हो जाएगा, तीनों एंगल का सम हो जाएगा ट्राइंगल के एंगल सम प्रॉपर्टी लगाए, एंगल 40 और एंगल एक्स और एंगल एक्स, ठीक है। ट्राइंगल ए ई सी में किसके इक्वल हो जाएंगे, 180 डिग्री के हो जाएंगे। तो हमने कौन सी प्रॉपर्टी लगा दी, एंगल सम प्रॉपर्टीज लगा दी, ठीक है। ट्राइंगल के तीनों एंगल का सम कितना होता है, 180 डिग्री होता है। तो इसमें हमने एंगल सम प्रॉपर्टीज लगा दी। तो 40 और एक्स और एक्स हो जाएगा यहाँ पे two x is equal to 180 degree. तो टू एक्स हो जाएगा 180, 40 उधर जाके हो जाएगा माइनस, यानी कि टू एक्स किसके इक्वल हो जाएगा, 140, ठीक है। एक्स की वैल्यू निकाल लेंगे, टू मल्टीप्लाई कर रहा है उधर जाके डिवाइड करेगा तो ये आ जाएगा हमारे पास 70, यानी कि एक्स की वैल्यू 70 आ गई, यानी कि हमें दोनों एंगल पता लग गए, ये वाला एंगल भी 70 है और ये वाला एंगल भी 70 डिग्री है, ठीक है। दोनों एंगल हमें पता लग गए, यानी कि ए ई सी, ए ई सी और एंगल ए सी ई, ये दोनों एंगल किसके इक्वल आ गए, ये आ गए दोनों 70 डिग्री के इक्वल आ गए। इतना हमने कर लिया। अब देखो क्या करेंगे, ये ट्राइंगल तो हमने कर ली सॉल्व, इसको अब आगे देखते हैं आगे हम किस तरह से करेंगे इस क्वेश्चन को। इसको थोड़ा सा मैं रब कर देता हूँ यहाँ से जगह बनाने के लिए, ठीक है। तो अब ले लेंगे हम ट्राइंगल, पूरी बड़ी ट्राइंगल ले लेंगे A B C, in triangle A B C, in triangle A B C, triangle A B C ले ली इस बार मैंने बड़ी ट्राइंगल ली है ये वाली, ठीक है, ये बड़ी ट्राइंगल ली है। और एक्सटीरियर एंगल इसमें क्या हो गया, 75 डिग्री। तो एक्सटीरियर एंगल किसके इक्वल होगा आपको पता है, एंगल ए, यानी कि यहाँ पे एंगल ए की जगह हमें क्या दे रखा है, एंगल बी ए सी और angle A B C, angle B A C plus angle A B C किसके इक्वल होगा, एंगल किसके इक्वल होगा, एंगल ए सी एफ के इक्वल होगा। ये कौन सी प्रॉपर्टी लगाई हमने, ये लगाई हमने एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी। कौन सी प्रॉपर्टी लगाई है, exterior angle property, exterior angle property आप लिख लेना, मैं शॉर्ट में लिख दिया है। एक्सटीरियर एंगल प्रॉपर्टी इसमें हमने लगा दी है, क्योंकि ये वाला एंगल है जो 75 डिग्री है, एक्सटीरियर एंगल है, ये किसके इक्वल होगा, इस एंगल के और इस एंगल, इन दोनों के प्लस के इक्वल होगा। तो यही मैंने लिखा है। तो एंगल बी ए सी 40 दे रखा है, एंगल ए बी सी हम निकाल लेंगे। एंगल ए सी एफ कितना दे रखा है, 75 दे रखा है। तो एंगल ए बी सी कितना आया, 75 में से 40 माइनस कर देंगे तो हमारे पास कितना आएगा, ये आएगा हमारे पास 35 डिग्री। तो ये वाला एंगल जो हमने निकालना था ये हमने निकाल लिया है, कितना आया 35 डिग्री, ये वाला एंगल।
ठीक है, ये भी हमने निकाल लिया 35 डिग्री। अब हमने निकालना, हमने प्रूव क्या करना है कि जो बी ई है, ये वाली साइड है जो बी ई, ये किसके इक्वल है, सी ई के इक्वल है। ये, ये दोनों हमने इक्वल प्रूव करनी है। यानी कि अगर ये 35 एंगल है, ये वाला 35 है, अगर ये वाला भी 35 हो जाए तो दोनों एंगल इक्वल हो जाएंगे, और दोनों एंगल इक्वल हो जाए तो दोनों साइड भी इक्वल हो जाएंगी। ठीक है, तो अब देखो इस एंगल को हम कैसे निकालेंगे। अब, अ, हम लिखेंगे because B C F is a line, because B C F is a line, हमें गिवन है कि ये एक लाइन है और लाइन के ऊपर जो एंगल बनते हैं, ठीक है, आपको पता है लाइन के ऊपर कितना एंगल होता है, लाइन के ऊपर जो एंगल बनता है वो कितने का होता है, वो होता है 180 डिग्री का। ये वाला एंगल हमने निकाल लिया है 70 है, ठीक है, ये वाला एंगल निकालना है और ये टोटल इस लाइन पे कितने का एंगल, ये तीनों एंगल का सम कितना होएगा, ये तीनों एंगल का सम होएगा 180 डिग्री, क्योंकि एक लाइन के ऊपर बन रहे हैं। तो B C F is a line, तो इसलिए क्या हो जाएगा, angle, angle B C E, angle B C E, angle B C E, ये वाला एंगल और प्लस 70 डिग्री और प्लस 75 डिग्री किसके इक्वल हो जाएगा, 180 डिग्री के इक्वल हो जाएगा। ठीक है, तो आप लिख देंगे जो स्ट्रेट एंगल प्रॉपर्टी, जो स्ट्रेट एंगल होता है वो 180 का होता है, इसलिए इन तीनों एंगल का सम कितना हो जाएगा, 180 डिग्री हो जाएगा। तो angle B C E, plus 75 और 75 ये हो जाएगा 145 और यहाँ पे 180, तो एंगल बी सी ई 145 उधर जाके क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, यहाँ पे माइनस 145, तो बी सी की वैल्यू कितनी आ गई, 35 डिग्री। तो हमने जो ये वाला एंगल है वो भी कितना निकाल दिया, 35 निकाल दिया। ठीक है, अब हमारा क्वेश्चन हो जाएगा, हम लिखेंगे इन ट्रायंगल, इन ट्रायंगल, अब यही वाली ट्रायंगल ले लेंगे B E C, in triangle B C E. ठीक है, बाकी मैं रब कर देता हूँ अभी एक मिनट के लिए ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो जाए मैंने कौन सी ट्रायंगल ली है। ठीक है, तो हमने ये वाली ट्रायंगल ली है, ये वाली ट्रायंगल बी सी ई। ठीक है, इसमें ये वाला एंगल 35, ये वाला भी 35, तो दोनों 35 35 हो गए एंगल। तो हम लिख देंगे angle, angle A B C और एंगल क्या, दूसरा क्या है निकालना है हमने, एंगल बी सी ई क्या हो गए दोनों, ये हो गए दोनों 35 डिग्री, दोनों एंगल इक्वल हो गए, 35 के इक्वल हो गए। अगर एंगल इक्वल हो गए तो इनकी अपोजिट साइड भी इक्वल हो जाएंगी, यानी कि बी ई सी ई के इक्वल हो जाएगा। ठीक है, इसलिए क्या हो गया, बी ई जो है वो सी ई के इक्वल हो जाएगा। आप लिख सकते हैं, um, side opposite to equal angles are equal, side, इसका रीजन यहाँ लिख सकते हैं, side opposite to equal angles are equal. ठीक है, हमने यही प्रूव करना था, तो हम लिख देंगे हैंस प्रूव्ड, हैंस प्रूव्ड। ठीक है, तो समझ गए। तो इस तरह से आपने ये क्वेश्चन करना था। अब क्वेश्चन नंबर 2 है इसका, in the given figure B O and C O are the bisector of the exterior angle meeting each other at O. ये एक हमें फिगर दे रखी है, इसमें जो एक्सटीरियर एंगल है, ये बाहर वाला जो एंगल है, ये बाहर वाला, ये एक्सटीरियर एंगल, और ये एक एक्सटीरियर एंगल है, दो एक्सटीरियर एंगल है। इनके फिर इसने क्या लिए हैं, बाइसेक्टर लिए हैं। ठीक है, क्या लिए हैं, बाइसेक्टर। ऐसे ये बाइसेक्टर खींचा है, इसका बाइसेक्टर ऐसे खींचा है, और ये दोनों बाइसेक्टर पॉइंट ओ पर दोनों मिल रहे हैं। ये दोनों बाइसेक्टर कहाँ मिल रहे हैं, पॉइंट ओ पर। बाइसेक्टर का मतलब आपको पता है, एंगल बाइसेक्टर है ये, ये आधा आधा कर रहे हैं एंगल को, हाफ हाफ। ठीक है, और if A seventy five, uh, seventy degree, ये वाला एंगल ए सेवेंटी डिग्री है, बी ओ सी हमने निकालना है, बी ओ सी ये वाला एंगल हमें फाइंड आउट करना है। तो देख लो किस तरह से करेंगे इस क्वेश्चन को। हमें ये जो एक्सटीरियर एंगल के बाइसेक्टर दे रखे हैं, यानी कि अगर ये एंगल एक्स है तो ये एंगल भी क्या होगा, एक्स होगा, क्योंकि ये दोनों एंगल क्या है, अ, बाइसेक्टर के कारण बड़े एंगल, इसलिए दोनों इक्वल होंगे। यानी कि पूरा टोटल एंगल क्या हो गया, एक्स और एक्स टू एक्स हो गया, ये पूरा एंगल कितना हो गया, टू एक्स। इसी तरह से अगर मैं इस एंगल को वाई मानूं तो बाहर वाला एंगल, अ, मतलब ये वाला एंगल भी क्या होगा, वाई होगा। तो टोटल एंगल वाई वाई कितना हो गया, टू वाई हो गया। इतना समझ गए आप। तो हम क्या ले लेंगे, अ, इन फिगर, इन फिगर जो हमें गिवन फिगर है उसमें क्या चीज़ है हमें, जो एंगल आप इसको या तो 1 2 3 4 मान लो, ठीक है, एंगल 1 2 3 4, या फिर आप एंगल ई बी, चलो इसको एंगल मान लो, ये एंगल 1 है, ये 2 है, ये 3 है और ये 4 है। ठीक है, इसको हमने एक्स एक्स मानना है तो टोटल एंगल कितना हो गया, टू एक्स हो गया। तो एंगल ई बी सी एंगल ई बी सी कितना हो जाएगा? टू एक्स। इसी तरह से angle angle D C B, angle D C B ये कितना है? टू वाई, ठीक है। तो अब ये वाला एंगल कितना बचेगा, ये वाला कितना होगा? देखो ये एक स्ट्रेट लाइन है, ये पूरा एंगल टू एक्स है, तो ये कितना बचेगा? One eighty minus two x, यानी कि इन दोनों एंगल का सम कितना होगा? वन एटी होगा, क्योंकि ये एक स्ट्रेट लाइन है। अगर आप लिखना चाहो तो ऐसे लिख सकते हैं। तो कैसे लिखेंगे हम? एंगल, हम लिखेंगे angle, angle E B C, angle E B C plus angle A B C is equal to one eighty degree, यानी कि क्या लगा दिया हमने? लीनियर पेयर। क्या लगा दिया? लीनियर पेयर, लाइन के ऊपर दोनों एंगल का सम 180 होगा। तो एंगल ई बी सी कितना है? हमने माना है टू एक्स, तो ए बी सी हम निकाल लेंगे। ए बी सी कितना बनेगा? ए बी सी बढ़ेगा हमारे पास, हम क्या करेंगे, वन टू एक्स उधर ले जाएंगे, वन एटी में से टू एक्स को माइनस कर देंगे, यानी कि ये वाला एंगल क्या बचा हमारे पास? One eighty minus two x. इसी तरह से ये वाला एंगल जैसे हमने ये किया है सेम वैसे ही सिमिलरली एंगल ए सी बी क्या बनेगा? One eighty minus one eighty minus two Y, ठीक है। तो इस तरह से हम ले सकते हैं। तो क्या लिखेंगे हम? Angle D C B, angle D C B plus angle A C B, A C B is equal to one eighty degree. इसका भी रीज़न हम देंगे, लीनियर पेयर लिया हमने, तो D C B, D C B हमें, हमने क्या मानना है? टू वाई मानना है, तो ए सी बी कितना हो जाएगा? ए सी बी हमारे पास आ जाएगा, ए सी बी एंगल आ गया हमारे पास one eighty minus two Y, ठीक है, one eighty minus two Y, ठीक है। तो ये वाला एंगल हमारे पास आ गया one eighty minus two Y, ये वाला एंगल, ठीक है। दोनों एंगल हमने interior angle triangle A B C के निकाल लिए, ठीक, समझ गए। अब ट्रायंगल के तीनों एंगल का सम कर देंगे हम। आपको पता है ट्रायंगल के तीनों एंगल का सम कितना होता है? 180 डिग्री होता है। तो हम लिखेंगे इन ट्रायंगल ए बी सी, ऊपर वाली ट्रायंगल ले लेंगे हम ए बी सी, ये वाली ट्रायंगल ले लेंगे। तीनों एंगल का सम कितना हो जाएगा? 180 हो जाएगा, यानी मैं सीधा लिख रहा हूँ 70 degree plus 180 minus two x, ये दूसरा एंगल है, प्लस थर्ड एंगल कितना निकाला हमने? 180 minus two Y is equal to 180 degree. तो कौन सी प्रॉपर्टी लगाई? एंगल सम प्रॉपर्टी। ट्रायंगल के तीनों एंगल क्या होते हैं? 180 डिग्री के इक्वल होते हैं तीनों एंगल का सम। एंगल सम प्रॉपर्टी हमने ये लगा दी है।
तो, तो कितना हो जाएगा ये, सेवेंटी, अगर इसको आगे सोल्व अगर हम करते हैं इसको तो वन एटी, वन एटी और ये हो जाएगा हमारे पास माइनस का टू, माइनस का टू एक्स और माइनस का टू वाई और one eighty, one eighty, three sixty, three sixty में सेवेंटी और ऐड कर दो, थ्री सिक्सटी में सेवेंटी और ऐड कर देंगे तो ये हो जाएगा थ्री सिक्सटी में सेवेंटी ऐड कर दो फोर थर्टी, ठीक है। तो ये हो गया four thirty is equal to one eighty. अब फोर थर्टी उधर ले जाओ इसको, माइनस का टू एक्स है, माइनस का टू वाई है, one eighty minus four thirty, और फोर थर्टी में से वन एटी करेंगे माइनस तो कितना बचेगा टू फिफ्टी, ठीक है। तो ये हमारे पास आया टू फिफ्टी माइनस का टू फिफ्टी, ठीक है, माइनस का टू फिफ्टी। अब देखो माइनस का टू एक्स है और माइनस का टू वाई है, इसमें से हम कॉमन ले लेंगे, माइनस का टू क्या ले लिया हमने कॉमन, अगर माइनस का टू कॉमन लिया तो अंदर क्या बचेगा एक्स प्लस वाई, और यहाँ पे है माइनस का टू फिफ्टी। अब ये माइनस है, ये वाला माइनस हो जाएगा कैंसिल, एक्स प्लस वाई की वैल्यू हमारे पास क्या आ गई, एक्स प्लस वाई की वैल्यू, अब ये टू मल्टीप्लाई कर रहा है उधर जाके कर देगा डिवाइड, टू जब डिवाइड करेगा तो हमारे पास एक्स प्लस वाई आएगा हमारे पास वन ट्वेंटी फाइव, ठीक है। एक्स प्लस वाई क्या आ गया वन ट्वेंटी फाइव डिग्री आ गया। इसी तरह से जैसे हमने ऊपर वाली ट्रायंगल ली थी, अब नीचे वाली ट्रायंगल ले लेंगे, in triangle B O C, in triangle B O C, ये वाली ट्रायंगल ले लेंगे इस बार, ये वाली नीचे वाली, ये वाली, ठीक है, नीचे वाली ट्रायंगल ले लेंगे बी ओ सी। ये वाला एंगल कितना है एक्स है, ये एक्स है, और ये कितना है वाई है, और ये एंगल हमें फाइंड आउट करना है। तो वही एंगल सम प्रॉपर्टी लगा दो, angle X plus angle Y, angle X plus angle Y plus angle B O C जो हमने एंगल निकालना है is equal to one eighty degree. क्या किस प्रॉपर्टी से करा है, एंगल सम प्रॉपर्टी से हमने किया है, और ये इस, इस इक्वेशन को हम वन मान लेंगे, और एक्स और वाई की वैल्यू क्या है, एक्स प्लस वाई की वैल्यू वन ट्वेंटी फाइव है, तो हम यहाँ पे लिख देंगे वन ट्वेंटी फाइव, इस एक्स प्लस वाई की जगह क्या लिख देंगे वन ट्वेंटी फाइव। तो angle B O C तो 125 उधर जाके क्या हो जाएगा, इक्वल के जब उधर जाएगा माइनस हो जाएगा, 180 माइनस 125, 180 माइनस 125, तो, तो कितना बचेगा, ये बचेगा हमारे पास 55, ठीक है, क्या बचेगा 55। तो एंगल बी ओ सी हमारे पास कितना आया, 55 डिग्री आया, यही हमारा क्या है, आंसर है। तो समझ गए हमने क्या किया, पहले ऊपर वाली ट्रायंगल ली, उससे उसमें हमने क्या लगा दी, एंगल सम प्रॉपर्टी यानी कि ए बी सी ली। फिर हमने, अ, नीचे वाली ट्रायंगल ली B O C, B O C में भी एंगल सम प्रॉपर्टी लगा दी। तो एक्स जो फर्स्ट इक्वेशन आई थी हमारे पास, फर्स्ट जो, अ, ट्रायंगल थी उससे इक्वेशन बनी थी x plus y equal to one twenty five, हमने इसमें रख दी एक्स प्लस वाई की वैल्यू इसमें रख दी। आप लिख भी सकते हो यहाँ पे, यहाँ पे जगह नहीं बची थी, आप लिख सकते हो कि from first x plus y is equal to one twenty five, यानी कि इस एक्स प्लस वाई की जगह हमने वन ट्वेंटी फाइव रख दिया। वन ट्वेंटी फाइव उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा। इस तरह से हमारे, हमारे पास बी ओ सी की वैल्यू क्या आ गई, 55 डिग्री आ गई। तो इस तरह से आपने क्वेश्चन करना था। इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।